फैक्ट नमबर एक, हिप्पोपोटामस को अफ्रीका में सबसे खतरनाक स्तंधारियों में से एक भी कहा जाता है, क्योंकि उनके प्राकृतिक बिहेवियर और शक्तिशाली जबड़ों के कारण उनसे वार्शिक मानव मौतें भी होती हैं। फैक्ट नमबर दो, हिप्पोपोटामस का रोचक फैक्ट ये है कि वे अकसर पानी में डूब कर सोते हैं, वे अपनी सांस रोक सकते हैं और पानी में सो सकते हैं पांच मिनट तक, फिर सांस लेने के लिए सतह पर आते हैं और फिर से डूब कर जाते हैं। फैक्ट नमबर तीन, उनकी दौर तकरीबन 30 मील प्रतिगंटे, 48 किलोमीटर प्रतिगंटे तक हो सकती है। इस गती से वे अपने बड़े आकार के बावजूद शेर और अन्य शिकारियों से बच सकते हैं।